हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है मेरे youtube channel mishra tech पे। दोस्तों, आज हम आप सभी को बताने जा रहे हैं कि आपके panchayat में पूरे एक साल में क्या-क्या काम होने वाला है और उसका कितना पैसा पास हुआ है, उसका हम लोग ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं, इसी के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आप सभी अगर किसी भी राज्य से होंगे तो आप बस एक ऐप के माध्यम से सारी जानकारी घर बैठे ले सकते हैं कि आपके panchayat में कौन सा काम चल रहा है और वो कितने बजट का है, अभी कितना काम जो पेंडिंग है, जिसका काम होना बाकी है, उन सारी चीज़ों के बारे में आप अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको हम आज इस video में पूरी जानकारी देंगे, तो आप सभी इस video को पूरा देखें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम इस तरह का video लेके आए तो आपके पास नोटिफिकेशन जा सके और आप उस video का लाभ ले सके। तो दोस्तों, video को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है ई ग्राम स्वराज। आपको यहाँ पे ई ग्राम स्वराज आपको टाइप कर लेना है। तो आपके सामने इस तरह का एक ऐप्स दिखेगा, उसको आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। आप इस ऐप्स को जैसे ही इंस्टॉल कर लेंगे तो, तो दोस्तों आपको इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद से उसको ओपन कर लेना है। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं, ऐप्स जो है मेरे मोबाइल में ओपन हो चुका है। अब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप किस राज्य से हैं। आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना राज्य सेलेक्ट करना होगा। आप जिस भी राज्य से होंगे तो आपको यहाँ पे अपना राज्य सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों सारे राज्यों का लिस्ट आ चुका है, इसमें से आपका जो भी राज्य होगा यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। तो जैसे कि हम Bihar से हैं तो यहाँ पे Bihar हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपसे जिला पूछा जा रहा है, आप किस जिले से हैं, तो यहाँ पे आपको अपना जिला सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे अपना जिला सेलेक्ट करने के बाद से अब आपको अपना ब्लॉक चूज कर लेना है। आप जिस भी ब्लॉक से होंगे यहाँ पे ब्लॉक चूज करना है और उसके बाद से यहाँ पे अपना panchayat चूज कर लेना है। आप जिस भी panchayat से होंगे यहाँ पे अपना panchayat चूज करना है। panchayat चूज करने के बाद से आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे जैसे ही सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर जो है 2022 से 2023, यानी कि दोस्तों 2022 से लेकर 2023 के बीच में जो जो भी काम होगा उसका सारा डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके लिए कितना पैसा जारी किया गया है और कौन-कौन सा काम अभी पेंडिंग है, इन सारी चीज़ों के बारे में आप यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे ई आर डिटेल्स देख रहे हैं, इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे मुखिया, उप मुखिया और जो भी आपका ब्लॉक प्रभारी होंगे उनका यहाँ पे डिटेल आपको मिलेगा। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं अप्रूव एक्टिविटी। अप्रूव एक्टिविटी का मतलब दोस्तों होता है कि जो भी काम आपके panchayat में पास हो चुका है, अप्रूव हो चुका है, उसका लिस्ट आपको यहाँ पे अप्रूव एक्टिविटी में मिलेगा। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं फाइनेंशियल प्रोग्रेस, आपके फाइनेंशियल प्रोग्रेस क्या है आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। लेकिन अभी हम आपको अप्रूव एक्टिविटी के बारे में जानकारी देते हैं। तो आपको यहाँ पे अप्रूव एक्टिविटी क्लिक करना है। आप यहाँ पे जैसे ही अप्रूव एक्टिविटी पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं फंड एलोकेटेड टू gram panchayat, आपके gram panchayat के लिए यहाँ पे बहत्तर लाख उनसठ हजार चार सौ दस रुपए की राशि पास हुआ है। पूरे एक साल में आपको बहत्तर लाख उनसठ हजार चार सौ दस रुपये का काम करना है, जिसमें आप सभी देख सकते हैं टोटल वर्क में आपको काउंट में आप उनसठ आपका टोटल वर्क होगा। उसके बाद से यहाँ पे अमाउंट आप देख सकते हैं कि इतने लाख अमाउंट आपका पास हुआ है, अलॉट हुआ है। उसके बाद से ऑन गोइंग वर्क माने अभी जिस पे काम चल रहा है वो अभी यहाँ पे चार काउंट तक अभी काम हो रहा है। अभी उनसठ में आपके यहाँ चार काउंट तक का ही काम चल रहा है। इसका मतलब दोस्तों अभी पचपन काम आपके यहाँ पेंडिंग है जो पास हो चुका है, लेकिन उस पे अभी काम स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप सभी समझ गए होंगे कि उनसठ में से चार काम अभी चार पे काम चल रहा है, लेकिन अभी पचपन पेंडिंग है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कंप्लीट वर्क, कंप्लीट वर्क में अभी कोई भी काम कंप्लीट नहीं हो पाया है, इसलिए यहाँ पे काउंट में आपको जीरो दिख रहा है। दोस्तों अब बात आती है कि यहाँ पे चार काम कौन कौन सा चल रहा है, तो यहाँ पे आपको डिटेल पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप serial Number एक देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे वार्ड नंबर छः में हुकुम मियाँ के घर से नथुनी मियाँ के घर तक फेवर ब्लॉक का निर्माण कार्य जो है चल रहा है, जिसका टोटल कॉस्ट है एक लाख रुपए का। यहाँ पे कॉस्ट आपको दिख रहा है। अब यहाँ पे देख सकते हैं वो रोड का निर्माण, यहाँ पे रोड दिया हुआ है, वो रोड का निर्माण हो रहा है जिसमें एक लाख रुपए पास हुआ है। दूसरा serial Number में आप इस पे देख सकते हैं दीर्घकालीन अनुरक्षण नीति के अंतर्गत नल जल योजना का निर्माण कार्य जो तीन लाख रुपए का है वो अभी दो नंबर पे काम चल रहा है। और यहाँ पे तीसरा नंबर पे भी आप यही देख सकते हैं अड़तालीस हज़ार रुपये का काम है। चौथे नंबर पे आप सभी देख सकते हैं एक लाख चालीस हज़ार रुपये का काम है। तो यहाँ पे आप सभी अपने पंचायत का यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों अभी जो काम चल रहा है, अभी कौन कौन सा काम पेंडिंग है आपको यहाँ पे टोटल वर्क पे आपको क्लिक करना होगा। आप यहाँ पे जैसे ही डिटेल पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एक नंबर सीरियल काम चल रहा है, दूसरे नंबर सीरियल भी काम चल रहा है, तीसरे नंबर सीरियल पे भी काम चल रहा है और चौथे नंबर सीरियल पे भी काम चल रहा है। अब यहाँ पे पेंडिंग दोस्तों पांचवें नंबर सीरियल का है जो वार्ड नंबर तीन में चापाकल का निर्माण कार्य विद्यालय के प्रांगण में जो जिसका नब्बे हजार रुपये कॉस्ट अलॉट हुआ है और वो किस में आता है, सोशल वेलफेयर के तहत ये काम फाइनल किया जाएगा। उसके बाद से दोस्तों छठा नंबर में वार्ड नंबर चार में आंगनबाड़ी केंद्र की मरम्मती कार्य जो सत्तर हजार रुपये का है। उसके बाद से सातवें नंबर में ये काम होगा वार्ड नंबर तीन में आंगनबाड़ी केंद्र के मरम्मती और आंगन में मिट्टी भराई कार्य, जिसका कॉस्ट अस्सी हज़ार रुपये का है और यह भी सातवें नंबर पे काम होगा। तो ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे आपके पूरे वर्ष का जितने भी काम पेंडिंग है उन सारा का लिस्ट यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि वो कितने serial Number पे काम होगा और कितने रुपए का वो अलॉटमेंट है, यहाँ पे आप सारी जानकारी ले सकते हैं। अब तो दोस्तों ये हो गया टोटल वर्ष। अब आपको हम फाइनेंशियल ईयर में आपको कितना पैसा पास हुआ है, अब यहाँ पे फाइनेंशियल प्रोग्रेस पे आपको क्लिक करना होगा। आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2022 से 2023 में आपका रिसिप्ट टोटल इतने रुपए का हुआ है और खर्च अट्ठाईस लाख तिरानवे हज़ार आठ सौ छत्तीस रुपये का हुआ है। ऐसे ही दोस्तों आप सभी अपने पंचायत का चेक कर सकते हैं कि आपके पंचायत में कौन-कौन से काम हो रहा है और कौन-कौन से काम अभी पेंडिंग है, वो आपके पंचायत में आपके गांव में कौन-कौन सा काम है, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी आप बस इस ऐप के माध्यम से घर बैठे ही ले सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको video पसंद आया है। अगर आपको video पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम इस तरह का video लेके आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जा सके और आप उस video का लाभ ले सकें।